हिमाचल के एक मात्र मनेरी मठ तिपपत बॉम धर्म का मुख्य मठ दोलांजी में स्थित है यह मठ लाड टोपा शेनब्रो मीबो द्वारा स्थाफित किया गया है इस मठ में 500 से अधिक भिक्षूवा नन अध्यन कर रहे हैं बाद धर्म के सबसे पुराने संपरदाय बॉन का मनेरी मठ सूलन के दोलांजी में स्थित है इमाचल के इस एक मात्र मठ की स्थापना वर्ष 1969 में की गई थी इसे लाड टोपा शेनब्रो मीबो ने स्थाफित किया था यह धर्मिक स्थल सूलन शेहर से 18 किलोमेटर दूर औच घार तथा नारक से दोलांजी तक 8 किलोमेटर दूर है मठ के सामने पहाडों में कई स्वभाविक रूप से अध्वित आकार बने हुए हैं जिने देखते ही परेटकों का मन प्रफुलित हो जाता है मठ के आसपास कई प्रकार के आउशदिय पौधे भी हैं जिसकी वजह से इस जगह को मनेरी वित्पन भी कहते हैं इसका मतलब मेडिसिन माउंटिन है मनेरी मठ में परेटक सामाजिक मोह को छोड़ कर इश्वर को याद करते हैं यहाँ पहुंचे परेटकों ने कहा कि क्षेतर के लोग काफी मददगार हैं पूरे पार से यहाँ पर लामा लोग आते हैं खास बाद यहां पर यह बोन मुनस्ट्री जो इंग्या में बहुत कम है क्योंकि तिबद का सबसे पुराना द्रम कहते है कि नेटिव डिवाइडन रिलीजिन और यहां पर चक्कर जाएगा तो आप लोग एंटिकुलोग जाना परता है वह खास बाद यहां और यहां का जो गुद्धा है जो गुद्धा नहीं है बुद्धा शेंडरब में वह क्याता है तिपद में ही जो पहले सेंट्रल एशिया में एक गुद्धा आया था जो गुद्धा से बहुत पहले है यहां अभी से गिनकर 18,000 साल पहले जनव हुआ था यहां के बारे में बहुत कुछ सुना था तो आए है अभी एक्स्प्लॉर करने के लिए वेरी पीस्फुल प्लेस अंदर का स्क्रिप्चर और वो सब देखके बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि यह सब चीजे तो सिपी शेह में देखने को मिलती नहीं जितना सुना था उस पीस्फुल जगह है और बहुत ही अच्छी जगह है यहां पे सब लोगों को आणा चीह अ चीह है और तुस्ट्थी नहीं प्लेस है तो मैं क्भाथ अच्छ प्लेस है आप आ यहां पे आएं और और सारे में गींडी गींडी हैं बहुत अच्छा लगा मुझे आए पर शहर से कुछी किलोमिटर की दूरी पर रुलांजी नामक स्थान पर हिमाचल का एक मातर तिब्बती बॉन धरम का धार्मिक स्थर है इस थर पर देश्वी देश से प्रेटर घूमने के लिए आते हैं वो साथ ही दर्शन भी करते हैं संसारिक मोग को छोड़कर लोग इस थान पर शांती का नुभव करते हैं दिव्या हिमाचल वेब टीवी के लिए सोलन से मोहिनी सूथ की रिपोर्ट